MS Word की इस वीडियो में आज हम जानेंगे Cross Reference के बारे में जब आप Cross Reference पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर हमें दो Option मिलते हैं Reference Type, Reference Type में हमें Heading, Bookmark, Footnot, EndNote काफी सारे Reference Type मिल जाते हैं Insert Reference 2 में हम किस तरीके से अपने Reference को Show करना चाहते हैं वो Option मिल जाते हैं सबसे पहले मैं अपने Word Document में Random Text Insert कर लेता हूँ इसके लिए मैं Random Text का Formula लगा रहा हूँ Enter Press करूँगा तो Random Text आ जाएगा अब मैं जा रहा हूँ Top में और थोड़ा यहाँ पर Space देखे कुछ Line ने Insert कर लेता हूँ और इसके बाद मैं Cross Reference पे क्लिक करूँगा तो यहाँ देखे First जो Option है वो है Number Item Number Item को Select करने के बाद मेरे पास यहाँ पर कुछ भी Option नहीं आ रहा क्योंकि जो अभी जो मेरे पास Paragraph है वो Number में नहीं है तो Paragraph को Number में Convert करने के लिए मैं जाँगा Home Tab में और यहाँ पर मैं अपने इन दो Paragraph को Select कर रहा हूँ और यहाँ देखे Numbering यह Numbering का Option होता है इस पे हम क्लिक करेंगे तो यह जो हमारे Paragraph है यह Number में Convert हो जाएंगे देखे 1, 2 चीक है अब मैं जा रहा हूँ फिर से यहाँ पर Insert Tab में Cross Reference पे क्लिक करूँगा तो देखे दोनो Paragraph यहाँ पर Show हो रहे है अब इसके नीचे देखे हमें एक Option मिल रहा है Insert ऐसे Hyperlink अगर आप चाहते हो यहाँ पर जो भी आप Number Insert करना पेज का या Paragraph वो एक Hyperlink बन कर आए तो आप यहाँ पर इसको Check करिए इससे फाइदा ही होगा जब आप उस पे क्लिक करोगे तो आप अपने उस Paragraph पर पहुंच जाओगे जैसे कि देखे यहाँ पर मैं Select कर रहा हूँ Page Number Page Number क्या करेगा Paragraph आपका जिस Page पर होगा यह उस Page का Number देदेगा तो यह जो Paragraph है दोनों यह मेरे पहले पेज़ पर है क्योंकि मेरे पास अभी एक ही पेज़ पर है तो यहाँ पर One लिक कर आजाएगा ठीक है यहाँ पर One लिक कर आएगा और यहाँ पर देखे मैंने Insert as a Hyper Link कर रहा है इसको Check तो वो Hyper Link बन कर आएगा Page Number इंसेट पर क्लिक कर आएगा तो यहाँ पर पेज नमबर आगया वन और यहाँ पर यह Hyper Link बना हुआ है अगर मैं यहाँ पर इस पर क्लिक कर हूँ Control के साथ देखे Control का बटन प्रेस कर आएगा इस पर माउस के पॉइंटर को लेके जाऊँगा अगर आप किसी को भी Link देना चाहते हो तो आप Link भी दे सकते हो इसके लिए आपको इसको चेक रखना है तो मैंने इस अभी चेक रख दिया तो देखे यहाँ पर पेज नमबर आ रहा था पेरेग्राफ नमबर तो पेरेग्राफ का नमबर आ जाएगा जैसे देखे यहाँ पर मेरे पास 1 और 2 दो पेरेग्राफ है तो अगर मैं 2 को स्लेक करूँ और इंसर्ट पे क्लिक करूँ तो देखे पेरेग्राफ का नमबर आ गया है यहाँ पर 2 अब देकिए यहाँ पर मैं अभी paragraph text को select कर रहा हूं और यहाँ पर मैंने paragraph 1 को select और insert as a hyperlis select रहा है,ड की insert पर click करूँगा तो यहाँ पर पूरा paragraph आ जाएगा,से इसने पर paragraph दिया और यह link है control क्लिक करूंगा तो मैं अपने उस paragraph पर पहुंच जाऊंगा ठीक है यहाँ पर मैं इसको delete कर देता हूं और यहाँ पर मैं cross reference से फिर से जा रहा हूं अब देखिए यहाँ पर above और below दो option मिलते हैं above below क्या करेगा जो आपका paragraph होगा यह आपको बताएगा कि paragraph इसके below है या above जैसे मैंने above below को select करा insert पे क्लिक करा तो देखिए below बिलो इसलिए आ रहा है क्योंकि जो हमारा paragraph वो इसके नीचे है इसके नीचे इसलिए below आ रहा है अब देखिए मैं एक काम करता हूं यहाँ पर मैं अपने paragraph के नीचे चले है यह हमारा paragraph है यहाँ पर गया cross reference पर गया और यहाँ पर मैंने above और below को select करा insert पे क्लिक करा तो देखिए अब above आ रहा है क्योंकि जो हमारे paragraph है वो इसके ऊपर है ठीक है इस तरीके से below बिलो और above करता है same हमारे पास यहाँ पर यह भी option मिलता है जैस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर हमें below और above यही option देगा तो यहाँ पर मैं इसको अभी uncheck कर रहा हूं ठीक है यहां से भी आप include कर सकते हो और यहां से भी above below insert कर सकते हो तो यह हमारा number list था अब देखिए heading अगर आपके content में या paragraph में कहीं भी heading है तो आप heading को insert कर सकते हो तो अब यहां पर कोई भी heading शो नहीं कर रहा तो मैं एक heading बना देता हूं यहां पर देखिए इसको मैं select कर रहा हूं वीडियो को और home tab में जा रहा हूं और इसको मैंने heading बन कर दिया ठीक है अब देखिए मैं जाऊंगा insert tab में cross reference पे click करूंगा यहां पर देखिए heading शो हो रहा ह insert as a hyperlink इसको check कर दिया मैंने ठीक है अगर आपको hyperlink नहीं बनाना तो इसे आपको uncheck करना है इसके बाद देखिए insert reference to आप heading का text देना चाहते हो heading का text क्या आएगा video लिख कर आएगा अगर आप page number देना चाहते हो तो जो उन से page पे heading होईगी वो page number आ जाएगा heading का यहां पर text above below देना चाहते हो तो यह slack कर सकते हो तो यहां पर देखिए heading का जो text है यानि जो video है वही लिखा हुआ आए तो मैंने देखिए यहां पर इसको heading text करा insert पे click करा तो देखिए यहां पर video लिख कर आ रहा है control click करूँगा तो देखिए मैं उस heading पर पहुंच जाओंगा ठीक है तो bookmark कैसे देंगे जैसे कि इस paragraph पे गया मैं reading is easier bookmark पे मैंने click करा और यहां पर मैं लिख देता हूँ मैं reading लिख देता हूँ ठीक है इसका जो first word है मैंने paragraph का वो लिख दिया add पे click करा वो add हो गया मैं दिखा देता हूँ bookmark पे click करके reading add हो गया इसके बाद देखिए मैं जा पेज है एक से ज्यादा पेज होएंगे तो आपके पास page number वो आ जाएगा इसमें कोई बड़ी बात नहीं है यहां पर मैं आपको एक ही page लेके ही बता रहा हूँ simple ठीक है cross reference पे चलते है bookmark के बाद हमारे पास है footnote तो अगर आपने footnote लगा रखा है तो आप footnote को भी reference बना स इसके बाद हम जाएंगे reference में reference में reference में देखे हमें यहाँ पर end note और footnote दो option मिलते हैं यहाँ पर मैंने footnote पे click करा तो देखे footnote जो होता है हमारे page के last में लगता है और जो end note होता है वो हमारे पूरे document के last में लगता है यानि अगर आपके document में 5 page है तो आपका end note होगा वो 5 पर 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 यहां पर मैं फूटनोट लगा दिया फूटनोट ठीक है फूटनोट लगा दिया अब देखे मैं इस फूटनोट को इंसर्ट करना चाहता हूं तो यहां इंसर्ट पर जाएंगे पर यहां पर मैं फूटनोट को स्लेक कर रहा हूं ठीक है और यहां पर मैं इंसर्ट पर क्लिक कर रहा हूं तो देखे पेज नंबर आ गया यहां पर अगर पेज नंबर का ही ऑप्शन दे रहा है यहां पर इसके लाबा एब बिलोगा ऑप्शन दे रहा है ठीक है तो इस तरीक समझ में आया कोई doubt हो तो comment कर देना मिलेंगे next video में जब तक लिए bye bye thank you and take care